हेलो फ्रेंड्स वेल्कम स्टार्ट करते हैं हम लोग अपना आज का टॉपिक ऑफ डिस्क्शन प्रोजेक्ट मेनेज्मेंट और फ्रेंड्स जल्दी से आप लोग हमारी ये मिशन गेट एंड ये सी 2021-2022 को जोईन कीजे हमारा चैनल है अनकेडमी गेट मेकैनिकल इसे जल्दी से सब्सक्राइब कीजे और यहां पर मैं आपको एवरी डे प्रोजेक्ट मेनेज्मेंट के कुछ टॉपिक आपके साथ डिसक्स करता हूँ ठीके फ्रेंड्स हमारी एक बहुत ही वेल और काफी वेल एक्सपीरियंच एक टीम है जो कि एवरी डे इसमें से कई लोग आते हैं और आपको एवरी डे कुछ ना कुछ टॉपिक आपके साथ डिसक्स करते हैं और यह है मेरा ब्रीफ प्रोफाइल अगर आप प्लस पर कोई कोर्स जोइन करना चाहते हैं तो मेरा कोड सर्वेश 10 यूज कीजिए और यह जो हमारा यह जो वीडियो लेक्शर सीरीज है बहुत ही इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है यह बहुत ध्यान से पढ़ना है इसे आपको इसी तरीके से आप निटी मुंबई या निकमैर के लिए अगर आप पोस्ट गर्जवेट प्रोग्राम के अगर आप देख रहे हैं अगर आप CII आई आई पेट की बात कर रहे हैं य और आज का हमारा टॉपिक है बार चार्ट एंड माइल स्टोन चार्ट ओके या फिर इसको पहले आप हैडिंग डालिए मैथड्स ओफ प्रोजेक्ट मेनेजमेंट में हमारे पास कौन-कौन से मैथड्स है जिनका इस्तिमाल करके हम लोग जिनका इस्तिमाल करके हम लोग अपनी चीजों को देखते हैं और सीखते हैं ठीक है फ्रेंट्स यहां पर हमारे पास कई सारे इंपॉर्टेंट मैथड्स हैं एक है जैसे कि बार चार्ट अभी यह कहां अटक गया शॉरी वन मिनिट् यह थोड़ा कभी कभी अटक जाता है पहला मैथड तो है हमारे पास बार चार्ट ओके बार चार्ट को यह हम लोग गैन चार्ट के नाम से भी जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट है यह अगला है हमारे पास माइल स्टोन चार्ट और तीसरी चीज़ है हमारे पास नेटवर्क अनलिसस तो आज के लेक्चर में हम लोग कोशिश करेंगे कि यह पहला और दूसरा यह जो दो टॉपिक हैं बार चार्ट और माइल स्टोन चार्ट इनको डिसकस करने के लिए आज के लेक्चर में हम लोग कोशिश करेंगे कि इन दोनों को डिसकस किया जाए तो चलिए देखते हैं क्या क्या होते हैं बार चार्ट और माइल स्टोन चार्ट तो सबसे से पहले हैं यह फ्रेंड से बार चार्ट कि अगर कि अगर कि क्या होता है फ्रेंड से हेंड्री गैंट नाम के एक साइंटिस्ट थे हेंड्री गैंट नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इयर नाइंटीन हंड़ेड में ये एक गैंट चार्ट इन्होंने दिया था जिसको कुछ जगों पर गैंट चार्ट कहते हैं और कुछ जगों पर बार चार्ट के नाम से जाना जाता है इसमें क्या करते हैं हम लोग किसी भी एक्टिविटी वर्सेस टाइम का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करते हैं ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ओफ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ओफ एक्टिविटी वर्सेस टाइम ये काम किया जाता है इसमें क्या करते हैं हम लोग की होरिजोंटल एक्सिस पर टाइम ड्यूरेशन दिखाते हैं और वर्टिकल एक्सिस पर हम लोग एक्टिविटी या जॉप्स को रिप्रेजेंट करते हैं और वर्टिकल एक्सिस पर टाइम ड्यूरेशन को दिखाते हैं और वर्टिकल एक्सिस पर वर्टिकल एक्सिस पर एक्टिविटी या जॉपस को रिप्रेजेंट करते हैं और वर्टिकल एक्सिस पर एक्तिविटी या जॉपस को रिप्रेजेंट करते हैं यहां पर यह जो एक्टिविटीज या जॉप्स जो दिखाई जाती है यह किसी एक बार से दिखाई जाती है बार बतल यह एक ऐसा बॉक्स होता है इस से दिखाई जाती है ओके अब यह जो बार है इस बार का जो starting होता है वो activity की start को represent करता है it represents start of activity and ending of bar represents ending of activity ओके ऐसा होता है तो जब हमें यह पता चल गया कि कोई activity माल लिया सुबा पांच बजे शुरू होती है ओके और 11 बजे खतम होती है 11 a.m. पे 5 a.m. पे start होती है और 11 a.m. पे खतम होती है तो हम लोग से अगर पूछा जाए कि उस activity का duration क्या है तो बड़ी आसानी से हम लोग ending time में से starting time को minus करनें तो हमें duration of activity पता चल सकती है तो बड़ी आसानी से हम लोग length of bar से duration of activity का पता लगा सकते है length of bar से duration of activity का पता लगा सकते है तो यह इन चीजों को आप लोग देखिए और इससे हम लोग मैं आपको अगले पेच में दिखाता हूं किस तरीके से कोई एक bar chart या gant chart बनाया जाता है झाल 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 यहां पर देखिए क्या हुआ हमने क्या दिखा दिया let us suppose मैं आपसे यह कह रहा हूं कि मेरे पास यहां पर कोई तीन activities हैं तीन activities हैं A, B और C A में time लगता है 3 units का B में time लगता है 2 units का और C में time लगता है 4 units का तो आएए देखते हैं किस तरीके से और यह इसी order में होती हैं पहले A के बाद होता है B सबसे पहले शुरुआत होती है A से A के बाद करते हैं B और B के बाद करते हैं C ठीक है friends तो सबसे पहले आपने यहां से यहां तक यह दो time unit यह ले लिया जहां से A खतम हुआ वहीं से आपने B को शुरू किया अच्छा A का था तीन का था ना sorry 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 A का तीन था तो यह हमने ले लिया A यह एक box आगिया A रिप्रिजन कर रहा है इसे जहां से A खतम हुआ वहीं से B शुरू हुआ यह होगया B और जहां पर B खतम हुआ वहां से C शुरू हुआ अगले चार टाइम इनुन तक 5 से 6, 7, 8, 9 9 तक गए हम लोग ओके ये इस तरीके से ये C वाला आपका बॉक्स बना दिया आपने तो ये 3 आपने कर दिये अब ये चाहिए आप shaded region बनाएं चाहिए ना बनाएं इससे कोई खास परक नहीं पड़ता है कुछ books में shaded कर देते हैं कुछ books में नहीं भी करते हैं अब देखिए यहां पर खास ख्याल ये रखना है यहां पर खास ख्याल ये रखना है कि हमें इन activities का जो precedence relationship होता है कि एक्टिविटीज का प्रिसीडेंस रिलेशनशिप उसका खास क्या लखना होता है प्रिसीडेंस रिलेशनशिप मतलब पहले कौन सा आता है बाद में कौन सा आता है उसके बाद कौन सी activity कहां पर शुरू होती एक्टिविटी कहां पर खतम होती है इन चीनों का भी खास क्या लखना होता है और फिर हम लोग कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि कुछ activities कोई एक activity खतम होने के बाद दूसरी activity शुरू होती हो या किसी एक activity के शुरू होने से पहले ही कोई दूसरी activity खतम हो जाती ठीक न? मैंने क्या बोला? जैसे a के खतम होने के बाद b शुरू हो रही है या फिर c के शुरू होने के पहले ही b खतम हो जा रही है तो यहाँ पर आप के पास clear identification है कि कोई एक activity जब खतम हो जाती तभी दूसरी activity शुनू होती है यहाँ पर यह ऐसा होने के साथ-साथ ऐसा भी हो सकता है कि कुछ दो या दो से ज़्यादा activities एक ही time पर parallel हो ओके एक ही time पर कुछ दो या दो से ज़्यादा activities पर लिए रन कर रही हो इस बात का भी मतब प्रोवीजन होता है यह चीज़ भी हो सकती है आपको देखने को मिल सकती है ओके फ्रेंड्स आइए देखते हैं हम लोग एक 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 जामपल ले लेता हूं मैं एक नुमेरिकल एक्जामपल ले लेता हूं ओके एक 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 टिविटी और यह है डियूरेशन आपके पास डेज में डियूरेशन दे रखी है एक्टिविटी A, B, C, D E, F, G A, B, C, D E, F, और G ओके तो A के लिए है 1, 2, 4, 3 1, 2 4, 3 1, 2, 4 ओके ऐसा कुछ है 1, 2, 4, 3 1, 2, 4 ऐसा आपको डेटा दिया हुआ है अब यहां पर कुछ additional information यह भी दे रखी है कि आपको यह जो activity B और activity C हैं वो concurrently run करती हैं 2, 5 आपको बती है 2, 6, 7, 8 concurrently and both must follow and both must follow activity a okay के आगे दिया हुआ है activity B must proceed activity a activity B मस्ट प्रिसीड एक्टिविटी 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 डी डी र डी के पहले ही बी आपकी खतम हो जाती है डी शुरू होने के पहले ही बी एक्टिविटी खतम हो जाती है आगे दिया हुआ है activity e cannot begin until both activities cannot begin until both activities until both activities बी एक्टिविटी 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 एक्टिवि स्टार्टेड ओनली आफ्टर ओनली आफ्टर ओनली आफ्टर एक्टिविटी डी एंड यी आर कम्प्लीटेड इसका सलूशन करके देखते हैं कैसा है अब देखें कई जगों पर क्या होता है कई जगों पर आपके जो डियाग्राम बना हुआ दिखता है यह ऊपर से नीचे बना हुआ दिखता है लेकिन मैं इसको नीचे से ऊपर जैसे जैसे एक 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 एक्टिविटी पास होता है वैसे वैसे मैं इसे नीचे से ऊपर बनाने में बलाई समस्ता हूं ठीक है योग है योग है वन तो थी फोर फाइव 6, 7, 8, 9, 10, 11, देख लेंगे आगे कर जोट पॉली तो आगे भी देख लेंगे, ठीक है रही, देख दिया हुआ है activity A, duration है इसका 1, ओके, और A के बारे में और कुछ नहीं दिया हुआ है, B और C बता रहा है, जो कि A को follow करते हैं, इसका मतलब, इसका मतलब, A activity से हैं ये पूरा network शुरू हो रहा है, तो आपने सबसे पहले एक time unit अलॉट कर दिया activity A पर, ओके, अब यहीं जहां पर ये activity A खतम हुआ, वहीं पर आपने क्या किया, वहीं से B और C ये दोनों भी शुरू किया है, तो B शुरू हुआ, वन से गया कहां तक, ये गया 3 तक, और ये गया, वन से शुरू करके 5 तक, झाल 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 ठीक है न यह क्या है यह हो गया B और यह आगे आपने बास C अब देखे क्या कह रहा है कि B must proceed D यानि कि D के शुरू होने के पहले B खतम हो जाना चाहिए हर हाल में यानि कि जहां पर B खतम हुआ है वहीं से आपको D शुरू कराना है और D आपकी टाइम इनिट लेता है तीन टाइम इनिट लेता है तो यह D जो है यह D यहां से शुरू हो करके 6 तक जाएगा यह आया हमारा D अब इसके बारे में कहे रखाया कि जब तक B और C प्प्लीट हों जाएं तब तक E start नहीं हो सकता है तो B complete कहां होता है? B complete होता है 3 टाइम इनिट पे और C complete होता है 5 टाइम इनिट पे तो जहां पर 5 पर C complete हो रहा है वहीं से E start किया जाएगा और E का time unit क्या है E का time unit है 1 का ओके यह आगया हमारे पास 1 अब आगे लिखा हुआ है F and G can be started only after D and E are completed D और E कहां complete हो रहे है 6 पर आखर complete हो रहे है D और E कहां पर complete हो रहे है 6 पर complete हो रहे है तो यहां से start होगा F F आपका 6 से 2 time unit 8 तक जाएगा और आपके और ऐसे ही यह जो G है यह G 6 time unit से start हो करके 10 तक जाएगा तो और जाएगा यह जाएगा तो यह अगे ए यह अगे Ф और यह जी बजाएगा certain कि हुआ हूँ फ़र अ-पर आपके की के सी नाम पर आपके की की नामिए पर उनी के नाम कि यह मिस्अ ना यह हो गया आपका D, यह E, यह F और G ठीक है फ्रेंट्स तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने GAN चार्ट बनाया है एक साइड में हमने दिखाई हैं एक्टिविटीज और दूसरे साइड में X Axis, Horizontal Axis में Time दिखाई है ठीक है फ्रेंट्स तो यह इस तरीके से जब हम लोग किसी भी चार्ट को बनाते हैं तो यह चार्ट कहलाता है GAN चार्ट या फिर बार चार्ट अब इसके एडवांटेज़ और लिमिटेशन देख लेते हैं एडवांटेज़ क्या है बहुत ही सिंपल है एडवांटेज़ क्या है सिंपल है आसानी से ड्रॉ हो जाता है सिंपल टू ड्रॉ देन आपका इसमें किसी भी trained या skilled worker की requirement नहीं होती है मतलब कि unskilled worker भी इस पर काम कर सकता है इसको बना सकता है उसके बाद इसमें आपको जैसे जैसे कोई एक activity खतम होती जाती है वैसे वैसे आपको percentage of work पता चलता जाता है कि कितना percentage of work complete हो गया देखिए टोटल आप 10 तक जा रहे हैं टोटल आपके project की duration 10 time unit है कोई भी activity खतम होती जैसे मालिया मने का C activity खतम होई है तो कितना time duration खतम हो गया तो 5 हो गया खतम और total है 10 तो 10 में से 5 क्या हो गया पचास परसंट हो गया दी की अगर बात करें तो D और E 60 percent time तक खतम हो जा रहे हैं F जो है 80 percent time तक खतम हो जा रहे हैं तो percentage of work जो है percentage of time और percentage of work आपको पता चलता रहता है ओके फ्रेंड्स प्रोग्रेस आपको percentage के time में पता चलती रहती है यहां पर आपको इस visual representation से इस activity के इस project के visual representation से फायता यह होता कि आपको exactly यह पता चलता रहता है कि कोई activity exactly किस समय शुरू होनी चाहिए थी और किस समय खतम होनी चाहिए तो real life में हमें बड़ी आसानी पड़ती है ओके फ्रेंड्स लिमिटेशन्स अगर देखी जाएं इसकी अगर इसकी limitations हम लोग देखने जाते हैं तो limitations में हमें क्या पता चलता है कि केवल और केवल major activities को ही यहां पर दिखाया जा सकता है केवल major activities को ही यहां पर दिखाया जा सकता है अब जैसे मालिया हमने days में दिखाया था अब कोई activity ऐसी हो जो कि आपकी 6 गंटेम पुरी हो जाती हो आठ गंटेम पुरी हो जाती हो तो उसको यहां पर कैसे दिखाया आप देखिए हर एक unit जो है हर एक box जो बनाया गया था वो एक specific एक line एक vertical line जो dotted line खीचे गई यह वहीं से या तो start होता और या तो वहीं पर खतम होता है एक number पे start होता है एक number पे खतम होता है तो यहां पर हमें दिखा पाना किसी भी minor activities को दिखा पाना संभाव नहीं होता है ओके केवल major activities को ही show किया जा सकता है only major activities can be shown ओके अगला एक important limitation हो जाता है कि यहां पर क्योंकि हम लोग minor activities या sub activities को नहीं दिखा सकते हैं तो इसी लिए effective control जो है minor activities के ऊपर या sub activities के ऊपर वो सम्भाव नहीं रहता है effective control over minor activities इसी तरीके से कुछ हमें नुकसान होते हैं इसी तरीके से यह जो बार चार्ट या फिर जो गैंड चार्ट है गैंड चार्ट की हल्प से हम लोग इसको हम लोग एक control device के रूप में इसका इस्तिमाल नहीं कर सकते हैं cannot be used as a control device क्योंकि जब यह पूरी तरीके से प्रोजेक्ट की प्रोग्रेस को माइनर लेवल पर नहीं दिखा पाता है तो कंट्रोल कैसे कराएगा इसी तरीके से एक और अगर इसका नुकसान देखें एक और नुकसान इसका यह है कि प्रोजेक्ट में जो डिफरेंट एक्टिविटीज हैं उन डिफरेंट एक्टिविटीज का एक दूसरे के ऊपर क्या इंटर डिपेंडेंडेंस है यह चीज इंटर डिपेंडेंडेंस रिलेशन्चिप जो है वैरेस एक्टिविटीज के बीच में यह चीज यहां पर हमें नहीं दिखती है तो So, bar chart do not show interdependence and interrelationship between various activities of the project. तो यह होगे लिमिटेशन्स. यहां पर फ्रेंड्स हमें critical activities के बारे में नहीं पता चल पाता है, सबसे बड़ा problem एक यह है कि critical path नहीं पता चलता है और critical activities के बारे में कोई information नहीं मिलती है. इसी के साथ साथ यहां पर cost के बारे में भी कोई information नहीं मिलती है. No information about the cost optimization. Okay, cost optimization possible नहीं होता है यहां पर. No option No option If not possible To crash the activities Not possible to crash the activities and Get the optimum cost And get the optimum cost And project and optimum project duration Okay, तो इन चीज़ों का खास क्या लखना चाहिए हमें? यह हो गए advantages और limitations हो गए बार चार्ट के. आगे बढ़ते हैं friends आगे बढ़ते हैं जैसे हमने पहले देखा था यह बार चार्ट देखा था वैसे ही अब देखते हैं यह milestone chart देखते हैं. Heading डालिए milestone chart एक तरीके से देखा जाए तो यह जो milestone chart है यह एक improvement होता है. It is an improvement over the bar chart. Okay, it is an improvement over the bar chart के उपर यह improvement होता है. Improvement over the bar chart. Bar chart के उपर यह improvement होता है. इसमें क्या करना पड़ता है हमें? इसमें हम लोग किसी भी activity में क्या होता है कि कुछ key event होते हैं. किसी भी एक activity जो दो दिन में, चार दिन में, दस दिन में पूरी होने वाली है. इसमें कुछ key event होते हैं, जिनको हम लोग milestone के रूप में जानते हैं. कि अब यह काम पूरा हो गया, फिर यह काम पूरा हो गया, फिर यह काम पूरा हो गया. आपका क्या कहते हैं, अब इसे मान लेजिए कि हमें, वो event कहलाती है, वो milestone कहलाती है, इसे मान लेजिए हमें किसी एक प्लोर पर, किसी एक जगा पर हमें construction work करना है. तो construction करने के लिए हम लोग पहले एक बार में सारी इंटे लेते आए, उसके बाद फिर हम लोग सारी बालू लेते आए, फिर सिमेंट लेते आए, फिर हम लोग गिटियां लेते आए, फिर हम लोग इंटे लेते आए, तो जब यह चारो सामान आ गया हमाया, तो बस अब यह जाकर की यह हुआ हमारा collection of raw material एक जो activity थी बड़ी activity collection of raw material इसमें चार raw material अलग अलग थे तो चारों को जो हम लोग ने खटा किया तो उसको हम लोग एक छोटा-छोटा event मान सकते हैं और एक-एक event complete होने के बाद दूसरा event शुरू करते हैं तो यह जो की event होते हैं इनी की event को हम लोग milestone के रूप में जानते हैं और इस milestone चार्ट में उन की event को भी represent किया जा सकता है ओके यहां पर हम लोग किसी भी की activity किसी भी किसी भी activity में कई सारे की event होते हैं जिने milestone के रूप में जाना जाता है उन्हें भी represent कर सकते हैं ओके यह जो milestone होते हैं यह बार चार्ट में जो box बनाते थे आप बार बनाते थे उसमें arrow बना बना करके show किये जा सकते हैं ओके यह एक हर एक milestone है हर एक milestone एक specific event के रूप में consider किया जाता है कि यह इस total activity में यह जो milestone था यह एक specific event था और इसके पूरे होने के बाद हम लोग अपिरब आगे बढ़ सकते हैं ओके तो इस तरीके से सबसे बड़ा advantage क्या होता है सबसे बड़ा advantage यह होता है कि हम लोग किसी भी किसी भी activity को कई सारी sub activities या key events में divide कर पाते हैं और project की progress को आसानी से observe कर पाते हैं इस तरीके से जब project की progress को आसानी से observe कर पाएंगे तो project के उपर हमारा control better control रहेगा ठीक है friends देखिए मैं आपको दिखाता हूं जैसे कि एक यह बनाया तीन पे है यह फिर एक यह बनाया यह तीन दो पांच पे था और यह पांच से शुरू करके 10 तक ले गए ठीक है a, b और c यह तीन हमने जो हमने सबसे पहला जो डाइगराम मनाया था यह वाला इसी डाइगराम को मैं फिर से आपको यहां पर बनाकर दिखा रहा हूं इसमें क्या है friends की हम लोग क्या करते हैं इसमें बीच बीच में जैसे कि मान लिया कि हर एक हफ़ते में यह वाला डाइगराम जो था यह किसमें था यह हमने लोग के बाद डेज में यह डेटा था ठीक ना डेज में यह डेटा था तो इसमें क्या था कि यह डेज में यह डेटा था तो हमने यह मान लिया कि हर एक दिन जब शाम को काम खतम होता है तो वह एक specific की इवेंट का काम होता है ठीक ना तो यहां पर हम लोग दिखा सकते हैं रो भाई यह एरो से हमने दिखा दिखा दिए पहली activity में दूसरी activity में अब जो तीसरी activity थी य जिसमें alternate day पर पहले दिन पीसरे दिन और पांच वे दिन या पर दूसरे दिन और 4 दिन हमने मान लिया है कि कुछ एक key event होता है तो एक मैदी दुसरे दिखा दिया एक चौते दिन दिखा दिया इससे हमने ये जो एरो दिखा вопросы से हमारा यह milestone रेप्रेजेंट हो रहा है यह milestone ह हम लोग दिखा पा रहे हैं ठीक ना फ्रेंट्स तो यह एक की इवेंट हम लोग दिखा पा रहे हैं की इवेंट हम लोग यहां पर आसानी से दिखा पा रहे हैं एडवांटेज क्या है एडवांटेज है माइल स्टोन चार्ट का सबसे बड़ा एडवांटेज यह एडवांट लिएन करा व वह रहा कि अभी युटाना वाला जो प्रॉब्लम एक आ रहा था वह को प्रॉब्लम अभी भी रिमू नहीं हुआ है पुराना प्रॉब्लम एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ रहा था कि एक्टिविटीज के बीच में जो इंटर रिलेशन्शिप होता है वो रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं हम लोग ओके एक्टिविटीज के बीच में जो इंटर रिलेशन्शिप होता है उसको रिप्रेजेंट कराना अभी भी संभाव नहीं है यहां पर भी माईलिस्टोन चार्ट में भी ड़स नौट रिप्रेजेंट लिप्रेजेंट चार्ट में बडिप्रेजेंट करेजेंट कर्ऺेश नहीं है ड़स नोट रॉडेजेंट रिप्रेजेंट उल्यऊयसिप्रेजेंट जीच जीफ थीट रीच्त टर व मैं ए टो avons stack式 यह एक limitation अभी भी बहुत बड़ी limitation यह आपके सामने रह जाए ओके तो यह कुछ important points हमने discuss कर लिए friends यह कुछ important points हमने discuss किये हैं यहाँ पर किसके बारे में यह हमारे milestone chart और bar chart के बारे में देखे friends यहाँ पर एक और important point जो अक्सर पूछा जाता है कि bar chart और milestone chart के बारे में वो यह है note मिलिख लिजिए friends यह यह नहीं कही note मिलिख लेटेए कि यह जो बार चार्ट होता है फ्रेंस वह एक्टिविटी ओर्येंटेल होता है आपको यह पता होना चाहिए कि यह ए अ करो कि अ करिक यह एक्टिविधी ओर्येंट यह स्ट bonव टाय। कि यह एक्टिविटी ओर्येंट गंड ट्रॉ Això trembling milestone chart is event oriented ठीक ना friends bar chart activity oriented होता है और milestone chart event oriented होता है इस बात का खास ख्याल लखिएगा कई बार कई comparative exams में यह चीज पूछ लिए ओके friends तो आज के lecture को अब stop करने का time आ गया है यहाँ पर हमने जैसा देखा यहाँ पर हमने देखा की methods of project management की अगर बात करते हैं हम लोग तो एक तो है bar chart या gain chart इसको discuss कर लिया एक दूसरा है milestone chart इसे discuss कर लिया अब एक तीसरा आता है network analysis इसे आज के lecture में लेक्चर इसके उपर आने वाले network analysis बहुत ही important topic है और अगले 2-3 lectures अकेले इसी के उपर चलेंगे तो हम लोग मिलेंगे खल के lecture में फिल और वहाँ पर हम लोग यह network analysis का discussion स्टार्ट करेंगे तब तक के लिए आपको wish you good luck and thank you और आपको अगर हमारा यह unacademy plus का course जोईन करना हो जिसके यह इतने सारे benefits हैं आपको पहले से ही पता है अगर आपको यह जोईन करना हो तो आप unacademy.com या फिर unacademy का learners app डाउनलोड करें unacademy.com website पर जाएं या unacademy learners app डाउनलोड करें वहाँ पर आप अपना goal set करें वहाँ पर फिर आप subscription बटन पर क्लिक करें फिर आपको जो subscription चाहिए उस पर क्लिक करें और फिर यह मेरा code service 10 या service 11 इन दोनों में से कोई भी एक code अगर आप डालेंगे तो आपको 10% का instant discount मिलेगा यह payment आप कर सकते हैं तो यह आपका total method है कोई भी plus coach को जोइण करने का अगर आपको कभी भी कोई भी plus coach जोइन करना हो तो मेरा code याद रखें service 10 आपको तुरंट 10% का discount मिलेगा ओके friends तो फिर बस इस lecture में इतना ही कल फिर मिलते हैं तब तक के लिए wish you good luck and thank you